नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 Madhya Pradesh Chattisgarh. आपके साथ मैं हूँ अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है Madhya Pradesh की महा डिबेट का। कहते हैं सियासत का कोई नियम कायदा नहीं होता, लेकिन चुनाव का जरूर होता है। जी हां, चुनाव दरअसल चुनाव वो प्रक्रिया है जो हमारे लोकतंत्र को और मजबूती देने का काम करती है। वो प्रक्रिया जिसमें जनता अपना जनप्रतिनिधि खुद चुनने का काम करती है और इस प्रक्रिया को संपन्न यानी कि पूरा कराने का जिम्मा होता है चुनाव आयोग के कांधे पर। फ्री, फेयर, फेयर और फियरलेस चुनाव कराने के लिए तमाम नियम कायदे बनाए गए हैं और इन नियमों से ऊपर कोई भी नहीं, खुद निर्वाचन अधिकारी भी नियमों से ही बंधे हुए हैं। लेकिन इसी बीच एमपी के बालाघाट में Postal Ballot समय से पहले खोल देने का कांग्रेस का यह आरोप हैरान करता है। कांग्रेस की तरफ से सामने आए वीडियो में आरोप है कि नियमों की अवहेलना खुलेआम की गई। हालाँकि इस मामले की शिकायत के बाद चुनाव आयोग ने कार्रवाई करते हुए पहले तहसीलदार और फिर एसडीएम को भी निलंबित कर दिया है, लेकिन कांग्रेस संतुष्ट नहीं हुई। दरअसल कांग्रेस का कहना है कि जिस अधिकारी यानी कि जिला निर्वाचन अधिकारी जो कि कलेक्टर होते हैं, उन पर कार्रवाई की जाए, क्योंकि आदेश तो वहीं से जारी हुए थे।
कार्रवाई क्या हुई है? तो कार्रवाई करने की लीपापोती की गई है चुनाव आयोग के द्वारा। मुझे आश्चर्य बात है जो व्यक्ति मेन जिम्मेदार है, जिले का कलेक्टर जिम्मेदार है, उसके बिना चुनाव की प्रक्रिया पत्ता नहीं हिलता है। आप उससे ही कह रहे हैं कि जांच करो। हमने उनकी शिकायत की कलेक्टर की, कलेक्टर के कहने पर यहाँ पर गलत काम हो रहे हैं, आप ऐसा कार्रवाई करें। उन्होंने जांच ही उनको दे दी। उनने पहले एक पटवारी को, तहसीलदार को सस्पेंड कर दिया, आज सुना है कि उन्होंने एसडीएम को सस्पेंड कर दिया। अरे खुद सस्पेंड किया है, ये उनको सस्पेंड होना चाहिए। जब ये नियम है कि गणना के एक दिन पहले ही पोस्टल वोट्स की गणना के लिए दूसरे जाएंगे स्ट्रांग को, तो कैसे खुले गए? डाक से आने का कोई प्रोविजन ही नहीं है, डाक से कोई मतपत्र नहीं आ रहे हैं। जो कह रहे हैं ना, छुट्टी का दिन था सत्ताईस तारीख को, उस दिन गुरु नानक जयंती की छुट्टी थी, उस दिन ये छुट्टी के दिन खोल के ये कार्रवाई सिर्फ गौरीशंकर बिसेन के इशारे पर की गई है, उसे लाभ पहुंचाने के लिए की गई है, क्योंकि वहाँ के कलेक्टर डॉक्टर गिरीश मिश्रा और गौरीशंकर बिसेन के दोस्ताना संबंध।
तो सुना आपने, कांग्रेस कह रही है कि कलेक्टर को हटाए वरना मामला ऊपर तक ले जाया जाएगा। वैसे मामला ऊपर तक यानी कि राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग तक पहले ही पहुंच चुका है। कांग्रेस के अभिषेक मनु सिंघवी से लेकर पहले ही नेशनल इलेक्शन कमीशन को शिकायत कर चुके हैं, तो वहीं बीजेपी भी इस मामले में कूद पड़ी है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा का इस पर क्या कहना है, जरा वो सुन लीजिए।
देखिए, बालाघाट की घटना को लेकर के जब ये चीजें संज्ञान में आई थी तब इस पर प्रशासनिक तंत्र ने तत्काल इस पर बातचीत हुई है, लेकिन नॉर्म्स के तहत ही वहाँ के प्रशासन ने जो कार्रवाई की है उसमें किसी प्रकार का कोई लैकुना नहीं था, न किसी प्रकार का कोई अलग प्रकार की मंशा थी। तो इलेक्शन कमीशन के निर्देशों पर ही जो भी लापरवाही हुई होगी तो उसको लेकर के इलेक्शन कमीशन ने भी संज्ञान में लिया है और जिसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए तो इलेक्शन कमीशन के संज्ञान में आकर के वो उसको अपने नज़र में लेकर के उस पर कार्रवाई कर रहे हैं।
तो सुना आपने, एक तरफ कांग्रेस है जो अपनी मांग पर अड़ी है, तो वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष का कहना है कि चुनाव आयोग के निर्देश के मुताबिक ही काम हुआ है। कुल मिलाकर इस पूरे मामले पर सियासत में उबाल राज्य से लेकर केंद्र तक देखा जा रहा है। तो आइए इसी पर आज हम करेंगे Madhya Pradesh की महा डिबेट और हमारे साथ बात करने के लिए खास मेहमान जुड़ चुके हैं। हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता हैं पंकज चतुर्वेदी जी, हमारे साथ कांग्रेस के प्रवक्ता हैं फिरोज सिद्दीकी जी, मनोहर दुबे जी हैं रिटायर्ड आईएएस अधिकारी हैं और तमाम मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। लेकिन सबसे पहला सवाल फिरोज साहब मेरा आपसे है, सब कुछ कर लिया चुनाव आयोग ने, उसके बावजूद भी कांग्रेस पार्टी है कि संतुष्टि नहीं होती, एसडीएम को भी हटा दिया गया है सर।
देखिए, ये कैसे पता चले कि चुनाव आयोग ने सब कुछ कर लिया। आज हमको एक फोटो वायरल हो रहा है कि एक केजी बिसेन जो रिटायर्ड अधिकारी हैं, शिक्षा अधिकारी हैं, वो इस स्ट्रांग रूम में बैठे हुए मिले। एक बात, जो जिला निर्वाचन अधिकारी है उनके आदेश से ये सब काम हुआ। दूसरी बात, तीसरी बात यह है कि अगर यही काम बाकी के बावन जिलों में क्यों नहीं हुआ, ये बालाघाट में ही क्यों हो रहा था, इसकी इसका भी कोई स्पष्टीकरण नहीं है। नंबर जो सबसे अहम बात यह है कि चुनाव आयोग ने इतनी बड़ी घटना हो गई, पूरे देश में ये राष्ट्रीय मुद्दा बन गया और पूरे देश में ये लोग इस पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं। चुनाव आयोग के पास क्या ये फुर्सत नहीं है कि वो एक प्रेस वार्ता बुलाए और एक एक चीज़ों का बिंदुवार अक्षरशः जो है हर बात का वो उत्तर दे, ताकि लोगों के मन में ये विश्वास पुनः स्थापित हो सके कि हमारे देश में पारदर्शी मतगणना है, पारदर्शी चुनाव प्रक्रिया है, फियर और फियरलेस चुनाव होते हैं। लेकिन ऐसा कुछ काम नहीं हुआ। और आश्चर्य इस बात का है कि जो भारतीय जनता पार्टी है, ये ऐसा लग रहा है ये प्रवक्ता हैं इसके चुनाव आयोग के, ये मौसेरे भाई क्यों हो गए आपस में, ये बात भी नहीं समझ में आती। भारतीय जनता पार्टी क्यों नहीं गई चुनाव आयोग? क्या Postal Ballot, हमने तो ये आरोप नहीं लगाया कि आप भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचा रहे हो, किसको पहुंचा रहे हो। पहले तो हमने इस पे प्रक्रिया पे सवाल उठाया था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी तो कह रही है नहीं नहीं वो तो सब काम ठीक ठाक हुआ है। तो ये ऐसा क्यों है और ये इनकी क्या वजहें हैं, ये तो जानकारी होनी चाहिए।
जी।
अगर देश में पारदर्शी मतगणना नहीं होगी, लाखों करोड़ों लोगों ने लाइन में लगकर अपने मताधिकार का प्रयोग किया, कहीं मौसम अच्छा था नहीं था, कई बार मौसम खराब होता है, तो ये लोकतंत्र में जो आस्था है जनता की उसको बचाए रखना बहुत ज़रूरी है। ये तो ऐसा लग रहा है जैसे चुनाव आयोग जो है ये भारतीय जनता कर रहा है।
ठीक है पंकज जी, उनसे सवाल तो बन गया, पूछ भी लिया गया कि भाई आप संतुष्ट क्यों नहीं हैं, लेकिन फिरोज सिद्दीकी साहब कांग्रेस के प्रवक्ता ये कह रहे हैं कि जरा बीजेपी वाले बता दें कि वो इतने संतुष्ट कैसे दिख रहे हैं। प्रक्रिया पर ऑब्जेक्शन तो उन्हें भी होना चाहिए ना।
देखिए देखिए अपर्णा जी, ये कांग्रेस के जिले के पदाधिकारी हैं जिनका वीडियो मैं डिस्प्ले कर रहा हूं, आपकी स्क्रीन पर दिखेगा। ये वीडियो वायरल है जिसमें ये सज्जन कांग्रेस के जिले के पदाधिकारी शफकत खान साहब ये ये क्या बोल रहे हैं अपर्णा जी?
सर ठीक है, आप ये वीडियो मत दिखाइए जी।
ये कह रहे हैं कि सिर्फ इसलिए भ्रम था कि वहां जो कर्मचारी थे वो उत्तर संतोषजनक नहीं दे पाए, हमें प्रक्रिया पर कोई आपत्ति नहीं है और हम संतुष्ट हैं। अब हम किसको सच माने? जिले के बालाघाट जिले के कांग्रेस के पदाधिकारी को सच माने या Madhya Pradesh की कांग्रेस के उन लोगों को जो इस पर राजनीति कर रहे हैं, इनको अधिकार है। भारतीय जनता पार्टी का इससे क्या लेना देना? चुनाव आयोग जाने, कांग्रेस पार्टी जाने, चुनाव आचार संहिता लगी है, प्रक्रिया चुनाव आयोग ने निर्धारित करी, सही किया गलत किया चुनाव आयोग निर्णय करेगा।
नहीं नहीं, यही तो सवाल वो उठा रहे हैं ना कि आप लोग इतने आश्वस्त कैसे हैं?
इनके
जो काम एक दिन पहले होना चाहिए अगर वो पांच दिन पहले हो रहा है तो बतौर एक पार्टी तो आपका भी ऑब्जेक्शन होना चाहिए था ना। आपको क्या बिल्कुल भी ऐतराज नहीं कि वो काम पांच दिन पहले ही हो गया, भले ही शॉर्टिंग का हुआ हो?
नहीं नहीं अपर्णा जी, अपर्णा जी, हमने तो स्पष्ट तौर पर कहा कि प्रक्रिया भारत निर्वाचन आयोग के तहत अभी जारी है।
जी।
तीन दिसंबर तक Madhya Pradesh में और बाकी जगह आदर्श आचार संहिता लगी है। उस आचार संहिता में मतगणना के स्ट्रांग रूम के नियम, सीसीटीवी फुटेज लगा हुआ है, यदि कोई गड़बड़ी है तो विजिबल है। तो यदि कोई आपत्ति चुनाव कार्रवाई करेगा। भारतीय जनता पार्टी इसमें पक्षकार कांग्रेस क्यों बनाने की कोशिश कर रही है? हम चुनाव आयोग थोड़ी है, सही हुआ गलत हुआ चुनाव आयोग तय करेगा। हमारा तो मानना है कि यदि कोई प्रक्रियागत लापरवाही थी तो चुनाव आयोग कार्रवाई कर रहा है और विषयों का वो कार्रवाई करेगा।
हम्म।
बीजेपी बीजेपी का इतना सा आग्रह है कि हम हमेशा निष्पक्ष और निर्भीक मतदान के पक्ष में थे, हैं और रहेंगे। भारतीय जनता पार्टी किसी भी गलत चुनावी प्रक्रिया की पक्षधर नहीं है।
जी।
यदि कुछ गलत हुआ कार्रवाई करे, पर यदि चुनाव आयोग कह रहा है कि सही हुआ है और समय पूर्व ओपन किया उसको तो दो पे कार्रवाई करी और कांग्रेस संतुष्ट नहीं है, जिस पर चाहे कार्रवाई करे, हमें क्या आपत्ति है। भारतीय जनता पार्टी का पक्ष बहुत साफ है।
हम्म। जी, तो कार्रवाई तो की है यहां पर, चुनाव आयोग ने शिकायत को भी सुना है, राष्ट्रीय स्तर पर भी कांग्रेस की ओर से शिकायत पहुंचाई गई है और यहां पर कार्रवाई हुई है। मनोहर दुबे जी, मनोहर दुबे जी हमारे साथ हैं क्या? जी, मनोहर दुबे जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सर, मैं आपसे समझना चाहूंगी सर, यहां पर शिकायत दर्ज कराने का अधिकार, अगर कुछ लगता है कि गलत हुआ है तो शिकायत दर्ज करना, कराने का अधिकार है, कराया भी गया है और उस पर कार्रवाई भी हुई है, लेकिन क्या इस पूरे घटनाक्रम से फ्री, फेयर और फेयरलेस जो एक नारा है, क्या कहीं ना कहीं वो कमजोर होता है या कार्रवाई हुई है तो संतुष्ट हो जाना चाहिए कांग्रेस पार्टी को भी अब?
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
देखिए, इसमें थोड़ी सी त्रुटि महसूस बस होती है और वो त्रुटि ऐसी हुई कि जो निर्धारित समय था उसके पहले इन लोगों ने खोल लिया और वो जो वहाँ का एक वीडियो भी मुझे भी देखने मिला था कि उसमें वहाँ पर वो लोग उसको व्यवस्थित कर रहे हैं, प्रॉपर सूचना नहीं दी गई और एक प्रकार का कन्फ्यूज़न पैदा हुआ है बस। मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी प्रकार की बहुत इंटेंशनल गड़बड़ी हो रही है, लेकिन त्रुटि ज़रूर हुई है प्रक्रियागत, जो नहीं होना चाहिए थी, क्योंकि निर्वाचन आजकल इतना चैलेंजिंग हो गया है और लोग इसमें उसमें उनके भावनात्मक रूप से इतने तेज़ी से जुड़े रहते हैं कि इस तरीके की छोटी छोटी गलतियों पर भी ध्यान रखना चाहिए। तो एक छोटी सी वहाँ पर प्रक्रियात्मक त्रुटि होना महसूस हो रही है और उसके लिए मुझे लगता है कि निर्वाचन आयोग समुचित कार्रवाई करेगा त्रुटि के अनुमान लगा के मौके पर फैक्ट्स को देखकर।
जो अब तक एक्शन लिया गया है कि तहसीलदार को और वहां पर जो एसडीएम है उन्हें निलंबित किया गया है, क्या आपको लगता है कि जो त्रुटि हुई है उसके तहत वो कार्रवाई उचित है? क्योंकि कांग्रेस लगातार ये मांग करे कि कलेक्टर को भी हटाइए।
देखिए, मुझे वहाँ के पूरे फैक्ट्स तो मालूम नहीं है कि वहाँ क्या क्या कैसी घटना हुई, तो मुझे ऐसा लगता है कि निर्वाचन आयोग ने इस मामले में, क्योंकि ये पूरी प्रशासनिक व्यवस्था है, तो जो जितना उनको लग रहा होगा उस हिसाब से वो कार्रवाई उन्होंने ज़रूर की है। कलेक्टर की भूमिका क्या है जब तक उसमें वहाँ पर निर्वाचन आयोग देखेगा, हमारे पास फैक्ट्स नहीं है। मुझे नहीं लगता कि कलेक्टर उसमें इन्वॉल्व होंगे इस पूरी घटना में, क्योंकि बहुत सारी मशीनरी लगी रहती है, कलेक्टर के सामान्य निर्देश रहते हैं, उसके तहत लोग कार्रवाई करते रहते हैं।
जी फिरोज साहब, कार्रवाई हुई, आपने शिकायत दर्ज करवाई, अभिषेक मनु सिंघवी साहब राष्ट्रीय स्तर पर शिकायत दर्ज करवाने के लिए पहुंच गए हैं, तो फिर अब कलेक्टर को हटाने की ये जिद इस पर क्यों?
जी।
और एक और सवाल मेरा ये है, जिस वीडियो का जिक्र कर रहे थे यहाँ पर पंकज जी, कि आपके जो जिला संगठन मंत्री हैं वो खुद कह रहे हैं कि जब उनकी तरफ से वो वहां मौजूद रहे और जब ऐतराज जताया गया तो उसके बाद बताया वो काम हो गया, वहां पर गिनती नहीं हो रही थी बल्कि बंडल सॉर्ट आउट किए जा रहे थे, तो फिर फिर उसके बाद कहां ये हुआ कि डिले हुआ, उसके बाद शिकायत दर्ज कराई गई, कंफ्यूजन कहां हुआ था?
उन, उन्होंने उन्होंने ये कहा है कि तीन बजे का, उन्होंने इस वीडियो में आधी बात बताई है। तीन बजे उन्होंने कहा कि समय दिया गया था और डेढ़ बजे ही स्ट्रांग रूम खोल दिया गया और पंचनामा इसका बाद में बनाया गया और हम लोग बाद में आए। इसमें कोई लिखित सूचना किसी भी प्रत्याशी को नहीं दी गई। ये कहा गया कि हमने ईमेल से सूचना दी गई है। तो ये इसमें बहुत सारे जो है टेक्निकल फॉल्ट्स हैं जो सामने दिख रहे हैं और ये आज भी तक नहीं जानकारी मिल पा रही है कि ये क्यों खोला गया स्ट्रांग रूम, जब ये मतगणना कार्यक्रम में लिखा था कि ये दो तारीख को ये स्ट्रांग रूम खोला जाएगा और ये जितनी भी ये पेटियां हैं जो डाक मत पत्र की हैं ये ट्रांसफ़र की जाएंगी मतगणना स्थल पर, तो इसको पहले क्यों खोला गया? और यदि जो आप गड्डियाँ बना रहे थे ये आप पहले क्यों नहीं बना पाए? और चुनाव आयोग की ये चुप्पी जो है ये बड़ी संदेहास्पद है कि ये चुनाव आयोग क्यों चुप है।
और चुनाव हम हम अगर मांग कर रहे हैं कि हमें इस कलेक्टर, ये जो कलेक्टर महोदय हैं इनके ऊपर विश्वास नहीं है, हमको दूसरा कोई दूसरा कलेक्टर महोदय को यहाँ पदस्थ करके और यहाँ चुनाव कराए जाएं, तो इसमें मतगणना कराई जाए, तो इसमें आपत्ति क्या है? इतनी गंभीर त्रुटि है अगर, तो इतनी गंभीर त्रुटि में सर आ, क्या जो है चुनाव आयोग को आ, अपना कलेक्टर को हटाना नहीं चाहिए? हमारा सवाल तो ये है कि जो होगा वो एक अपनी जगह है, लेकिन जनता के मन में जो अविश्वास का भाव पैदा होता है, उस अविश्वास के भाव को जो है दूर किया जाना चाहिए, एक बात।
हम्म।
दूसरी बात, यदि सब चीज़ें ठीक थी तो फिर कलेक्टर और एसडीएम को, तहसीलदार को सस्पेंड करने की क्या आवश्यकता थी? उनको क्यों हटाने की आवश्यकता थी? और मुख्य जो है जिला निर्वाचन अधिकारी जो हैं, ये उनकी जिम्मेदारी है। ऑब्जर्वर कहाँ है? जो जो ऑब्जर्वर आते हैं केंद्र की तरफ से, वो ऑब्जर्वर कहाँ है? किसी की कोई जानकारी सरकार देने को तैयार नहीं है। कलेक्टर जो हैं वो तीन अलग अलग बात कह चुके हैं अलग अलग बाइट्स में। तो हमको पूर्ण तरीके से ये चुनाव आयोग कांग्रेस पार्टी को आश्वस्त करे कि पारदर्शी चुनाव प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है। जो जो हमारे हमने बिंदु उठाए हैं उन बिंदुओं पे काम होना चाहिए।
तो क्या आपको तीन तारीख को लेकर भी शक है?
देखिए, सवाल ही नहीं है। अगर ये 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 जो हो रहा है और इस तरीके से जो चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है, चुनाव मतगणना कार्यक्रम का उल्लंघन हो रहा है, और भी किस किस जिले में हो सकता है कि हमें जानकारी में ना आया हो और ये ये इन घटनाओं को अंजाम दे दिया गया हो, तो ये तो जो है ये, ये चुनाव नहीं मजाक हो रहा है। लाइट चली गई, सीसीटीवी तीन घंटे तक बंद था, क्यों जनरेटर का इस्तेमाल, जनरेटर की व्यवस्था नहीं की गई? मैं सवाल, बहुत सारे सवाल हैं इसमें, जिन जिन सवालों के हमारे पास आज आज दिनांक तक जवाब नहीं है।
हम्म।
जब तक हमको पूरे जवाब नहीं मिल जाएंगे, कांग्रेस पार्टी चुप नहीं रहेगी। और तीन तारीख के बाद तो कमलनाथ जी की चक्की चलेगी।
जी।
वो जो चक्की है वो धीरे पीसती है, धीरे चलती है लेकिन बारीक पीसती है, ये बात भी लोग समझ लें।
तो ब्यूरोक्रेसी पर पहले भी सवाल उठा रहे थे आपके लीडर्स और आपके तमाम नेता, और अभी भी आप चक्की का यहाँ पर उदाहरण दे रहे हैं। पंकज जी, सुन रहे हैं आप?
देखिए, जो है वो सामने आ गया,
मैं मैं देखिए दो तीन चीजें अपर्णा जी बोलना चाहता हूं <clears throat> कि चक्की चक्की तो ऐसा सुना जाता है कि लोग जेल में पीसते हैं।
अब तो गलती नहीं है कांग्रेस की।
अब कमलनाथ जी कौन सी चक्की चलाते हैं जो धीरे धीरे चलती है, वो कमलनाथ जी जाने, उनका काम जाने। मैं तो इतना आग्रह कर रहा हूं कि जो मनोहर दुबे जी ने कहा कि कांग्रेस को शब्द को समझना होगा। कांग्रेस अभी कांग्रेस और कंफ्यूजन ऐसा राहुल गांधी जी ने कहा और उसको कांग्रेस चरितार्थ कर रही है। एरर यानी त्रुटि, फॉल्ट यानी दोष, तो त्रुटि और दोष दोनों में अंतर है। और चुनाव आयोग ने स्पष्ट तौर पर कहा कि त्रुटि थी तीन बजे का नोटिस जारी किया, डेढ़ बजे क्यों खोला? इसलिए अधिकारी जो असिस्टेंट नोडल अधिकारी थे, तहसीलदार इनके, उनको निलंबित किया। ये चुनाव में स्पष्ट कहा। अब भाई चुनाव आयोग से पूछो, हम तो सिर्फ इतना सा आग्रह कर रहे हैं कि जब कांग्रेस पार्टी संतुष्ट हो रहा, पूरा क्रम देखिए अपर्णा जी, दिग्विजय सिंह जी ईवीएम का राग अलापना शुरू कर चुके हैं।
जी।
कमलनाथ जी ने सत्रह तारीख को मतदान के दिन पत्रकार वार्ता कर कर कहा कि अधिकारी कर्मचारी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में काम कर रहे हैं। अरे प्रभु, निष्पक्ष अधिकारी हैं, किसी ने समय के पहले उनको सेग्रीगेट यानी अलग अलग छांट दिया तो उस पर कार्रवाई कर दी, फिर संतुष्ट नहीं हो तो आप जाओ, कौन मना कर रहा है? जो उत्तर चुनाव को देने चाहिए वो भारतीय जनता पार्टी से कांग्रेस मांगती है और खुद ही नहीं तय कर पा रही कि एरर यानी त्रुटि है या फॉल्ट यानी दोष है। कभी दोष की बात करते हैं, कभी त्रुटि की। मनोहर जी ने स्पष्ट कहा कि यह त्रुटि है और जो सूचना सबको थी तीन बजे सेग्रीगेशन यानी छांटना था, वो डेढ़ बजे प्रारंभ कर दिया। और यही कांग्रेस के मित्र ने कहा, जिनका वीडियो आपने मुझसे कहा कि पंकज जी वीडियो मत चलाइए, उसमें उन्होंने यही कहा कि हम संतुष्ट हैं और भ्रम था, अब कोई शिकायत नहीं है। और उसके बाद कांग्रेस आए तो हम अच्छा, तो हम किसको सच माने? कांग्रेस के उस जिले के पदाधिकारी को जो घटनास्थल पर उपस्थित है और जो स्वीकार कर रहा है कि गड़बड़ नहीं है, कंफ्यूजन था, उसी कंफ्यूजन पर कांग्रेस पूरे Madhya Pradesh की प्रशासनिक व्यवस्था को सबको बदनाम करना चाहती है। इनकी सोच है, जैसा चाहे वैसा करें। चुनाव आयोग कार्रवाई करेगा, क्या करेगा, सही है गलत है, कौन क्या, वो चुनाव आयोग तय करे। हम स्वतंत्र मतदान के पक्ष में थे और पहले भी हैं, और हम कभी भी चुनाव आयोग और बाकी संस्थाओं पर इंगित उंगली नहीं उठाते।
हम्म।
शिकायत करते हैं राजनीतिक व्यवस्थाओं की, ऐसे इसलिए करते हैं कि हमको भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं पर, जनता की कृपा पर और हमारी सरकार के विकास कार्यों पर पूर्ण विश्वास है। तीन तारीख को जो परिणाम आएगा भाजपा के पक्ष में आएगा।
यानी कि कांग्रेस को विश्वास नहीं है, और ये बीजेपी पहले भी कहती रही है कि कांग्रेस को विश्वास नहीं है, इसीलिए अभी इसे बहाने ढूंढना शुरू कर दिया गया है। कहीं कह रहे हैं कि स्लो वोटिंग हो रही है, कहीं कह रहे हैं अधिकारियों ने सहयोग किसी और पार्टी को लेकर किया। फिरोज साहब, अविश्वास का यह संकट बहुत बड़ा है कि कांग्रेस के अंदर मशीनरी को लेकर, ब्यूरोक्रेसी को लेकर, और क्या अपनी जीत को लेकर भी कहीं आप डगमगाए हुए तो नहीं है?
ने हम हमारी जीत को लेकर तो कहीं भी डगमगाए नहीं है, डगमगाए तो भारतीय जनता पार्टी है। अगर चुनाव आयुक्त की नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट सवाल उठा दे, जो राष्ट्रीय चुनाव आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति पर, और सुप्रीम कोर्ट एक अलग से नियमावली बना दे, और फिर मोदी सरकार जो है वो उसी उसी नियमावली को बदलने के लिए एक बिल ले आए संसद में, तो शंका तो पैदा होती है। एक बात। दूसरी बात यह है कि अमित शाह खुद ही कह के कह के गए यहाँ Madhya Pradesh में कि जो अधिकारी कर्मचारी कमल का साथ ना दें उनको हम देख लेंगे। हमने इसकी चुनाव आयोग में बाकायदा शिकायत की ना, अरे हमने, अरे आपको वीडियो दिखा देंगे हम, ठीक है।
नहीं, ऐसा नहीं कहा उन्होंने, नहीं कहा, नहीं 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 नहीं, गलत कह रहे हैं। दिखाओ तो अच्छा दिखाओ, नहीं कुछ भी बोलना अपर्णा जैसा कुछ नहीं कहा उन्होंने।
अब ये अब ये ये तो ये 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 तो पब्लिक ये तो ये ये तो ये तो पब्लिक डोमेन में है, ये तो पब्लिक डोमेन में है भाई, अरे ये पब्लिक डोमेन में है, और उसके बाद उसके बाद उनके उनके खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो।
नहीं, कोई डोमेन में नहीं है, नहीं कोई डोमेन में नहीं है, कोई वीडियो नहीं है, दिखाओ आप वीडियो। अपर्णा जी असत्य कथन।
राहुल गांधी जी के खिलाफ इतना महामूर्ख जै, मूर्ख जैसा शब्द बोल गए,
अरे
अरे
माननीय
ही कर रहे हैं वो।
लेकिन शब्दों तो शब्दों की मर्यादा की तो बात ही ना की जाए ना यहाँ पर।
प्रधानमंत्री महोदय और और, और राहुल गांधी जी को और और उनको उनको राहुल गांधी जी को नोटिस हो गया, उनको नोटिस नहीं मिला।
राजनेता किसी भी दल के हों, दाएँ या बाएँ खड़े हों, लेकिन शब्दों की मर्यादा तो आजकल लोग भूल ही रहे हैं, खासतौर पर हमारे तमाम राजनेता।
तो सवाल ये है, शब्दों नहीं, शब्दों की मर्यादा नहीं, लेकिन लेकिन मैच जो है वो रेफरी, मैच रेफरी जो है वो ज़ीरो ज़ीरो लगा के काम करेंगे ना।
फिरोज साहब,
नियम दोनों पार्टी के लिए भैया रेफरी का काम करते हैं चुनाव आयोग।
अरे नीच जाति का किसने कहा प्रधानमंत्री जी को? मौत का सौदागर किसने कहा प्रधानमंत्री जी को?
अरे भाई आप आप उधर मत जाइए, मैं तो चुनाव आयोग की प्रक्रिया पे बात कर रहा हूं भाई, मैं मैं तो चुनाव आयोग की प्रक्रिया पे बात कर रहा हूं।
रावण किसने कहा प्रधानमंत्री जी को? किधर जाए? अरे आप ही ने कहा ना, राहुल गांधी जी की बात करी। राहुल राहुल गांधी जी को ये नहीं पता कि भारत मोबाइल का नंबर दो का उत्पादक है, वो अभी मेड इन चाइना पर अटके हुए अरे क्यों अपने गिरेबान में झांको ना भाई, कब तक विलाप करोगे?
ठीक है, खुले आम कहा ना कि जो अधिकारी कर्मचारी कमल का साथ नहीं दे उनको देख लेंगे हम, यही कहा ना आपने।
कभी ईवीएम का, कभी अधिकारियों का, झांको ना फिर, झांको फिर, क्यों क्यों दोष देते हो दूसरों को?
अरे भाई हम तो हमारी गिरेबान में झांके हैं, आप आप ही बताइए ना।
ये कब तक बचाओगे?
और हम तो अभी भी कहते हैं कि जो हमारा निचला कर्मचारी है वो बहुत बहुत मेहनत कश है, और बहुत सारे इसमें से कर्मचारी हैं अस्सी परसेंट जो मेहनत कश हैं, कुछ लोग हैं जो राजनीतिक उद्देश्य से काम करते हैं, ये तो हम स्पष्ट कह चुके हैं।
ये तीन तारीख की तैयारी कर रहे हो, ये गांधी परिवार को बचा लो इस बहाने से, दिग्विजय सिंह जी को बचा लो, कमलनाथ जी को बचा लो। ये तीन तारीख को चेहरा बचाने की कवायद है सिर्फ। अपर्णा जी, तीन तारीख को कांग्रेस की पराजय पर चेहरा बचाने की भूमिकाएँ लिखी जा रही है, उसके लिए सब पूरा ग्राउंड तैयार किया जा रहा है,
अरे ये ये बहुत अच्छी भूमिका है,
पंकज जी एक मिनट,
पूरी तैयारी।
बहुत अच्छी भूमिका है, ये तो जनता बता देगी आपको।
फिरोज जी एक मिनट, फिरोज जी एक मिनट, दोनों आप साथ साथ बोलते रहेंगे, जो तमाम दर्शक हमारे सुन रहे हैं ना आपको इस मंच पर सर, वो किसी कोई भी बात समझ नहीं पाएंगे। पंकज जी, आप ये कह रहे हैं और बीजेपी लगातार ये कह रही है कि ये तमाम बहाने दरअसल बहाने हैं कांग्रेस पार्टी के लिए जिनका वो इस्तेमाल कर रही है। लेकिन अब मनोहर दुबे जी जो एक आईएएस अधिकारी रहे हैं, उनके मैं पास लौटना चाहूंगी। सर, जो त्रुटि और दोष की बात यहाँ पर पंकज जी कर रहे थे, जरा मैं समझना चाहूंगी आपसे कि अगर ये त्रुटि हुई तो, अगर कहीं मिसकम्युनिकेशन हुआ और टाइम से पहले कोई चीज हो गई तो ये त्रुटि हुई है, और अगर हुई है तो उसके लिए जो कार्रवाई है अब उसका क्या एक आ, कैसे नियम कायदे उसके होते हैं, क्या कार्रवाई जो की गई है अब इतनी काफी है या आगे भी शिकायत के आधार पर और कार्रवाई की जा सकती है?
जी जी। नहीं, त्रुटि हुई और उसके लिए जो दोषी है उस पर जो निर्वाचन आयोग ने जिस तरीके से पाया उस पर कार्रवाई उन्होंने की। अब दूसरा सवाल ये है कि कितनी त्रुटि हुई थी वो भी उन्होंने निर्धारण किया। मौके पर बैलेट पेपर किस स्थिति में है वो भी उन्होंने देखे और मेरे ख्याल से जिस तरीके के वीडियो यहाँ वहाँ देखने मिले उसके हिसाब से बैलेट पेपर पे तो कुछ गड़बड़ी हुई नहीं है। जो गड़बड़ी हुई है समय की हुई कि उनको जिस समय खोलना चाहिए था उसके पहले खोल लिए और इस त्रुटि के लिए उनको दंड मिला। बाकी सारे फैक्ट्स को देखते हुए जो आवश्यक होगी, यदि निर्वाचन की प्रक्रिया में इससे कोई अंतर नहीं पड़ रहा है तो ठीक है, तो वो मौके पर पूरी टीम के सामने, वहाँ के लोगों के सामने बातचीत उनको दिखा के बात हो सकती है। कोई बहुत मुझे ऐसा लग नहीं रहा है कि इसमें कोई इंटेंशनल एक्टिविटी कर्मचारियों के द्वारा की जा रही है।
जी। और अब तो इतना एडवांसमेंट भी हो गया है ना, इतने हाईटेक चीजें हो गई हैं कि आपके सामने तमाम चीजें होती हैं, और अगर ऐसा नहीं होता तो शायद ये चीजें पकड़ में भी नहीं आती।
त्रुटि हो गई है जो नहीं होना चाहिए थी सामान्य स्थितियों में।
क्यों सर, गलत कह रही हूं मैं?
नहीं, पहले भी जब उस पुरानी स्थिति होती थी तब भी स्ट्रांग रूम के आसपास बहुत सारे आपके जो विजिलेंट इनके पार्टी के कार्यकर्ताओं को लगाया जाता था। पहले भी मैं चौरासी से इलेक्शन में लगा हुआ हूँ, जब मेरी नौकरी शुरू हुई थी तब भी ऐसे ही हुआ था कि बैलेट जो स्ट्रांग रूम है उसके आसपास चौकीदारी करते हैं सभी राजनीतिक दल के लोग और वहीं बैलेट पेपर रहते हैं, तो सारे लोग ध्यान रख पाते हैं।
जी।
अब रिकॉर्डिंग भी हो जाती है, बस इतना अंतर हो गया, लेकिन विजिलेंट रहते हैं हमारे राजनीतिक कार्यकर्ता और देखते रहते हैं क्या हो रहा है वहाँ पर।
हम्म। देखिए फिरोज साहब, सजग हैं आपके कार्यकर्ता, तभी तो हर चीज आप के सामने है और जिस तरह से आप शिकायत दर्ज करा रहे हैं।
जी।
लेकिन सर ये बताइए ना कि अब एक बार कार्रवाई हुई, दूसरे स्तर पर कार्रवाई हुई, फिर आप कलेक्टर को हटाने की बात, क्या कलेक्टर को हटाने की बात पर ही खत्म हो जाएगी आपकी शिकायत या फिर उसके बाद और लंबी चलेगी शिकायत का ये सिलसिला?
देखिए, ऐसा है कि जब तक हमारे सभी बिंदुओं पे हमको उत्तर नहीं मिल जाता और हमको माननीय चुनाव आयोग से या अनुपम राजन जी से इसके उत्तर चाहिए। पहले हमको हमारे सभी जो है बिंदुओं का निराकरण हो। हमारी मांग है कि कलेक्टर महोदय को हटाया जाए तो हटाया जाए और दूसरे कल दूसरे जिला निर्वाचन अधिकारी के देखरेख में ये मतगणना कराई जाए।
हम्म।
ये, ये बहुत छोटी सी डिमांड है हमारी, इसको मान लेना चाहिए। और हमको चुनाव आयोग की तरफ से बिंदुवार जो हमने मुद्दे उठाए उन मुद्दों पे उन्होंने क्या, क्या जांच की और कैसे जांच की, हमको इसकी जानकारी चाहिए।
जी।
ये इतनी छोटी सी मांग क्या चुनाव आयोग पूरी नहीं की कर सकता? कांग्रेस की बात ना हो है ये, कांग्रेस के लिए नहीं जनता के लिए करना चाहिए।
जी।
जानकारी आप लोगों के मीडिया के माध्यम से जनता के बीच में जाना चाहिए, जनता भी संतुष्ट हो जाएगी, हम, हम भी संतुष्ट हो जाएंगे।
ठीक है, यहाँ पर त्रुटि हुई थी और त्रुटि पर कार्रवाई भी की गई। शिकायत करने का अधिकार कांग्रेस पार्टी के पास था, शिकायत दी भी गई है, हर स्तर पर दी गई है और चुनाव आयोग ने राज्य स्तर पर कार्रवाई भी की है। बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। इतना ही समय था मेरे पास और जो नतीजे हैं वो तो तीन तारीख को सामने आएंगे और इसीलिए जो बड़ी कवरेज है, मेगा कवरेज है, महा कवरेज है, सुबह पांच बजे से ही न्यूज़ एटीन नेटवर्क पर आपको देखने को मिलेगी, ताकि ताकि तमाम शिकायतें दूर हो जाएं और हर सीट का पहला रुझान से लेकर पहले नतीजे और आखिरी रिजल्ट तक की आपको हर बड़ी तस्वीर यहां देखने को मिलेगी। जुड़े रहिए हमारे साथ।